मैं आपका होस्ट अक्तर स्रह्मान आपको आपके अपने चैनल प्लांटस इंसाइडर में खुश्यामदेद कहता हूं आज की वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से हम पुराने मग्स को या कप्स को ऐसे वे प्लांटरी यूज़ कर सकते हैं नौर्मली मग्स में हम इंडोर प्लांटस लगाते हैं क्योंकि हम कप्स को इंडोर इसे टेबलस के उपर या अपने ड्राइंग रूम में या आपने ड्रेसिंग टे gates और यह मेरे पास दो मग्स आन जो पुराने हो गए हैं अब मैं इनको यूज नहीं करता तो मैं इन में जो है वो अब ब्लांट्स लगाने का सोच रहा था तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ कप में मग में जो है वो मटी फिल करने से पहले जो है हम कुछ स्टोन्स आड़ करेंगे यह स्टोन्स हैं मेरे पास मोटी बज़री जो होती है आप यह भी यूज कर सकते हैं या अगर आपके पास भरीक बज़री हो तो वो भी यूज कर सकते हैं तो इसलिए पानी नीचे इकठा हो जाता है तो जब रूट्स नीचे की तरफ ग्रो करती हैं जब इंटेक्ट रहती हैं पानी के साथ तो प्लांट खराब होना शुरू हो जाता है तो इसमें जब हम ये स्टोन्स फिल करेंगे एक लेर बना लें इस सरह से स्टोन्स का कलर भी ब्लैक है और मग ये भी ब्लैक कलर का इसलिए स्टोन्स आपको अच्छे से नहीं नजर आ रहे होंगे लेकिन आप एक लेर नीचे इस तरह से स्टोन्स की बना लें उसके उपर मट्टी डालें ताके जो है वो नीचे एक अच्छी बेस बन जाए और प्लांट जो है जब पानी नीचे इकठा हो तो वो इन स्टोन्स के इर्दगिर्द ही इकठा हो और रूट्स के साथ इंटेक्ट नहीं रहे रूट्स को खराब नहीं करेगा मग में मटी आड़ कर ली है मैंने ये देखे नॉर्मल गार्डन सॉल जो हम नॉर्मल प्लांट के लिए यूज़ करते हैं ये मैंने इसमें फिल कर दी है अभी हम क्या करेंगे कि ये स्पाइडर प्लांट है ये मैं इसमें लगाना चाहरा हूं इसको हम सेंटर प्लेस करेंगे इस तरह से और इसकी साइड से थोड़ी सी मटी जो है वो हम और एड़ कर देंगे प्लांट को इस तरह से पकड़के ताके इसकी रूट्स जो है वो अंदर अच्छे से स्टेबल हो जाएं नीचे जो है वो दब जाए प्लांट अच्छी तरह से और इसको साइड से प्रेस कर देंगे एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है प्लांट लगाते हुए कि इसके जो उपर वाला एरिया है ये वाला एरिया जो है इसको आपने ज्यादा प्रेस नहीं करना क्योंकि इसी जगह से इसकी रूट इसकी जो है वो नहीं शूट्स निकलने होती है नहीं लीव्स निकलने होते है अगर आप इस जगह को ज्यादा प्रेस करेंगे तो इसकी जो टिशूज है जो सेल्स है वो डमेज हो जाएंगे और प्लांट जो है वो अपनी ग्रोथ केरी नहीं कर सकेगा प्लांट लगाने के बाद इसको हम साइट से अच्छी तरह से पानी देंगे पहली दफ़ा में हम इसे अच्छी तरह से पानी देंगे क्योंकि मटी जो थी वो बिल्कुल ड्राय थी यह आप देख रहा है कि कितनी तेजी से जो है वो पानी मटी सक करी है क्योंकि बिल्कुल ड्राय थी पहली दफा में आप ज्यादा पानी देंगे तो ज्यादा पानी नीचे जमा हो जाएगा और इसकी जो roots नीचे की तरफ grow करेंगी उनको ज्यादा पानी खराब करेंगा और ये rot होना शुरू हो जाएगा तो इसलिए पानी का आपने बहुत ज्यादा धियान रखना है जब ये बिल्कुल dry हो surface area इसका बिल्कुल dry हो और आपको feel हो कि अब इसे पानी की ज़रूरत है तो आप इसे पानी दे अदर्वाइस ये बहुत अच्छा grow करता रहेगा आपके पास आप इसे इंडोर प्लेस करें और कम पानी दे ये देखें कुछ plants already मैंने grow किये हो हैं devil's backbone plant मैंने cup में grow किया हुआ है ये coleus plants हो हैं ये मैंने mugs में लगाए हुए हैं तो ये सारे मेरे indoor plants हैं जो मैंने इस तरह से grow किये हुए हैं आपके पास भी जो cups पुराने हो जाएं उनको फैंकने के बजाए आप इस तरह से उनसे बहुत प्यारे प्लांटर्स बना सकते हैं इन में plants लगे हुए बहुत खूबसूरत लगते हैं तो ये information थी जो आज की वीडियो में आप से share करनी थी next वीडियो में किसी नई information के साथ आप से मुलाकात होगी तब तक के लिए good bye अपना ख्याल रखें दूसरों का ख्याल रखें और प्लांट से प्यार करें पाकिसान जिन्दाबाद